नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
दिल्ली की एक अदालत ने 26 जनवरी को ट्रैक्टर रैली के दौरान दिल्ली के लाल किले में एक धार्मिक झंडा फहराने के आरोपी गिरफ्तार पंजाबी अभिनेता कार्यकर्ता दीप सिद्धू को सात दिन की पुलिस हिरासत में भेज दिया। दिल्ली पुलिस ने अदालत से अभिनेता कार्यकर्ता दीप सिद्धू को दस दिनों की हिरासत में भेजने की मांग की थी। बता दें, केंद्र सरकार के नए कृषि कानून के खिलाफ गणतंत्र दिवस पर किसान संगठन की ट्रैक्टर परेड के दौरान लाल किले पर हुई घटना के सिलसिले में सिद्धू को गिरफ्तार किया गया था। पुलिस ने सिद्धू की गिरफ्तारी करने में मदद करने वालों कोई सूचना देने पर एक लाख रुपए के इनाम की घोषणा रखी थी। मोदी सरकार के कृषि कानूनों को कितना समझते हैं झारखंड के कृषि मंत्री बादल। मोदी सरकार के नए कृषि कानूनों को लेकर पंजाब हरियाणा के किसान संगठनों के आंदोलन और देश दुनिया में बरपे हंगामे के बीच झारखंड के कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने इस पर अपनी कट टू कट राय रखी है। बता दें, उनसे जब पूछा गया कि जमीन कैसे छीन जाएगी, कानून में कहाँ है इसका प्रावधान, तब उनका जवाब था, कॉन्ट्रैक्ट का जो समझौता तैयार किया है उसमें किसानों का पक्ष जानने का प्रयास नहीं किया गया। एक तरफा एग्रीमेंट कैसे होगा, विवाद होने पर कैसे निपटारा होगा, यह भी स्पष्ट नहीं है। जे टेट परीक्षा के आयोजन को लेकर तैयारी। राष्ट्रीय शिक्षा नीति के प्रावधानों के तहत शिक्षक पात्रता परीक्षा में बदलाव किया जाएगा ताकि विभिन्न राज्यों में आयोजित होने वाली जे टेट परीक्षा में एक रूपता लाई जा सके। इसे लेकर राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद ने झारखंड सहित विभिन्न राज्यों से पहले से आयोजित की गई शिक्षक पात्रता परीक्षाओं की जानकारी 15 फरवरी तक मांगी है। आपको बता दें कि झारखंड में अब तक शिक्षक पात्रता परीक्षा की दो परीक्षाएं हो सकी है। वर्ष 2010 में शिक्षक नियुक्ति के लिए शिक्षक पात्रता परीक्षा उत्तीर्ण करने की अनिवार्यता लागू की गई थी। मुख्यमंत्री hemant Soren को एक बार फिर जान से मारने की धमकी। झारखंड के मुख्यमंत्री hemant Soren को एक बार फिर से जान से मारने की धमकी दी गई है। सीएम को ईमेल के जरिए जान से मारने की धमकी मिली है। धमकी भरा ईमेल मिलने के बाद मामले की जांच तेज कर दी गई है। आपको बता दें कि पिछले साल भी सीएम को ईमेल से जान से मारने की धमकी दी गई थी। सीएनटी एसपीटी संशोधन एक्ट की तरह कृषि कानून भी वापस होगा, राजेश ठाकुर। झारखंड प्रदेश कांग्रेस कमेटी के कार्यकारी अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने दावा किया है कि जिस तरह से झारखंड में सीएनटी और एसपीटी कानून में संशोधन का प्रस्ताव वापस हुआ, उसी तरह कृषि सुधार कानून की भी वापसी होगी। वे रांची स्थित प्रदेश मुख्यालय में मीडिया से मुखातिब थे। ठाकुर ने कहा कि कोरोना संक्रमण काल में देश में सभी को भरपेट भोजन उपलब्ध कराने वाले किसान के लिए सरकार को फूल बिछाना चाहिए था, लेकिन यहाँ तो कांटे बिछाए जा रहे हैं।
झारखंड के सभी मंदिरों को हिंदू धार्मिक न्यास परिषद में कराना होगा पंजीयन। झारखंड के सभी मंदिरों को अब झारखंड राज्य हिंदू धार्मिक न्यास परिषद में पंजीयन कराना होगा। अब तक राज्य के 678 मंदिरों में से लगभग 100 मंदिरों का ही परिषद में पंजीयन हुआ है। दरअसल राज्य सरकार ने विधि विभाग के प्रधान सचिव संजय प्रसाद को दिसंबर 2020 में परिषद का प्रशासक नियुक्त किया है। उन्होंने बताया कि राज्य के मंदिरों की संपत्ति के रख रखाव और संचालन में पारदर्शिता के लिए पार्षद की ओर से कार्रवाई शुरू कर दी गई है। हाई स्कूल शिक्षक नियुक्ति में 12 फरवरी से होगी प्रमाण पत्रों की जांच। हाई स्कूल शिक्षक नियुक्ति में प्राथमिक शिक्षकों के लिए आरक्षित पदों पर सीधी भर्ती के अभ्यर्थियों के चयन के लिए प्रमाण पत्रों की जांच 12 फरवरी से शुरू होगी। झारखंड कर्मचारी चयन आयोग ने मंगलवार को जांच के लिए नया कार्यक्रम जारी कर दिया है। इसके तहत पलामू के अभ्यर्थियों के प्रमाण पत्रों की जांच 12 से 19 फरवरी तथा देवघर के अभ्यर्थियों की जांच 15 फरवरी को आयोग कार्यालय में होगी। नौसैनिक सूरज हत्याकांड की जांच को बनी उच्च स्तरीय कमेटी। पलामू निवासी नौसैनिक सूरज कुमार दुबे को चेन्नई से अपहरण करने के बाद पालघर में जिंदा जलाए जाने के मामले की जांच के लिए रक्षा मंत्रालय ने उच्च स्तरीय कमेटी गठित की है। यह जानकारी पलामू सांसद विष्णु दयाल राम ने मंगलवार को दी। उन्होंने बताया कि नेवी जवान की अपहरण के बाद हत्या मामले में सीबीआई जांच की मांग को लेकर सोमवार को उन्होंने नई दिल्ली में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह से मुलाकात की है। रक्षा मंत्री ने अविलंब मामले की जांच कर दोषियों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई का भरोसा दिलाया है। पलामू में पंचायत सचिव सत्रह हजार घूस लेते धराया। भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो एसीबी के पलामू प्रमंडलीय कार्यालय की टीम ने तरहसी प्रखंड के पंचायत सचिव उमाकांत सिंह को सत्रह हजार रुपये रिश्वत लेते हुए प्रखंड कार्यालय से रंगे हाथ गिरफ्तार किया है। बता दें, एसीबी के हत्थे चढ़े पंचायत सचिव पर कूप निर्माण में रिश्वत मांगने की शिकायत के बाद यह कार्रवाई की गई है। आरोपित पंचायत सचिव को न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया है। झारखंड में इकसठ नए संक्रमित की पुष्टि हुई है, जो बोकारो व पूर्वी सिंहभूम से तीन तीन, धनबाद से पाँच, दुमका, कोडरमा, साहिबगंज, सिमडेगा व गुमला से एक एक, वहीं रांची से पैंतालीस नए संक्रमित मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या एक लाख उन्नीस हज़ार एक सौ सोलह है। वहीं एक लाख सत्रह हज़ार पाँच सौ चौहत्तर लोग स्वस्थ हुए और एक हज़ार अठहत्तर की मृत्यु हो गई। बता दें, झारखंड में कुल एक्टिव केस चार सौ चौंसठ है। कांग्रेस की ट्रैक्टर रैली में शामिल हो सकते हैं राकेश टिकैत। झारखंड के कृषि मंत्री बादल पत्रलेख मंगलवार को अचानक दिल्ली रवाना हो गए हैं। उनके कार्यक्रम की जानकारी करीबी लोगों को भी नहीं थी। बाद में उन्होंने बताया कि केंद्र सरकार के नए कृषि कानूनों के खिलाफ आयोजित ट्रैक्टर रैली में प्रदेश कांग्रेस प्रभारी आरपीएन सिंह और किसान नेता राकेश टिकैत को आमंत्रित करने के लिए दिल्ली पहुंचे हैं। उन्होंने बताया कि झारखंड में अक्टूबर महीने से ही लगातार कई कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं। किसानों के समर्थन में चलाए जा रहे आंदोलन के क्रम में आगामी 20 फरवरी को हजारीबाग में पार्टी की ओर से राज्य स्तरीय महारैली आयोजित की गई है। झारखंड में जल्द खुल सकते हैं आठवीं, नौवीं व ग्यारहवीं के स्कूल। दसवीं एवं बारहवीं के बाद अब कक्षा आठवीं, नौवीं तथा ग्यारहवीं के लिए भी स्कूल शीघ्र खोले जा सकते हैं। इसकी तैयारी चल रही है। झारखंड माध्यमिक शिक्षा निदेशालय द्वारा इसका प्रस्ताव तैयार कर स्वीकृति के लिए गृह, कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग को भेजा जा रहा है। यदि इस पर स्वीकृति मिलती है तो अभिभावकों की सहमति से इन कक्षाओं के लिए बच्चे स्कूल बुलाए जा सकते हैं। स्वीकृति मिलने पर सरकारी स्कूलों के साथ साथ निजी स्कूल भी खोले जा सकते हैं। निजी क्षेत्र की पचहत्तर प्रतिशत नौकरियाँ सिर्फ झारखंडियों के लिए। झारखंड सरकार ने निजी क्षेत्र में आरक्षण की दिशा में कवायद तेज कर दी है। इस सिलसिले में निजी क्षेत्र की नौकरियों में पचहत्तर फीसद पद झारखंडियों के लिए सुनिश्चित करने के लिए विधानसभा के बजट सत्र में प्रस्ताव लाया जा सकता है। जानकारी के मुताबिक प्रस्ताव को अंतिम रूप देने में अधिकारी लगे हैं। कार्मिक विभाग और श्रम विभाग के अधिकारी संयुक्त रूप से इस प्रस्ताव को तैयार करने की दिशा में जुटे हुए हैं। इसके अलावा विशेषज्ञों से भी सलाह ली जा रही है। निजी क्षेत्र में आरक्षण की व्यवस्था के दायरे में नई कंपनियाँ आएगी। तंबाकू, गुटखा, पान मसाला के उपयोग व नुकसान का अध्ययन कराएगी सरकार। झारखंड सरकार तंबाकू, गुटखा तथा पान मसाले के उपयोग पैटर्न और व्यवहार का एक व्यापक मूल्यांकन सर्वे के माध्यम से कराएगी। झारखंड में प्रतिबंध के बावजूद इनका चोरी छिपे कितना उपयोग हो रहा है, इससे लोगों को कितना नुकसान हो रहा है, इसका अध्ययन कराया जाएगा। इस अध्ययन के माध्यम से यह जानने की भी कोशिश की जाएगी कि इस पर प्रतिबंध लगाए जाने का कितना असर पड़ा है। बता दें, स्वास्थ्य विभाग ने झारखंड हाई कोर्ट के आदेश पर यह अध्ययन कराने का निर्णय लिया है। झारखंड के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने आखिरकार मौत को मात देकर जिंदगी की जंग जीत ली है। बता दें, चेन्नई के Mahatma Gandhi medical college and research centre में इलाजरत शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो मंगलवार की रात नौ बजकर बीस मिनट को पूरी तरह स्वस्थ होकर अस्पताल से डिस्चार्ज हो गए। सोमवार को ही उन्हें एमजीएम से छुट्टी मिलनी थी, लेकिन एक जाँच रिपोर्ट नहीं आने पर अस्पताल में ही रोक लिया गया था। मंगलवार की देर शाम रिपोर्ट आने के बाद अस्पताल से छुट्टी दे दी। बता दें, छुट्टी मिलते ही शिक्षा मंत्री ने इलाज कर रहे डॉक्टर व देखभाल कर रहे कर्मियों को पुष्प गुच्छा भेंट कर आभार व्यक्त किया। बाहर निकलकर नवजीवन देने वाले एमजीएम अस्पताल को उन्हें नमन किया। बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री लालू यादव से जुड़े चारा घोटाले के सबसे बड़े मामले आरसी सैंतालीस ए छियानवे में सप्ताह में दो दिन मंगलवार और शुक्रवार को फिजिकल कोर्ट में सुनवाई होगी। बता दें, मंगलवार को दस महीने बाद सीबीआई के विशेष न्यायाधीश एसके शशि की अदालत में मामले की सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान बचाव पक्ष ने अपने पक्ष में गवाह प्रस्तुत करने के लिए समय की मांग की। अदालत ने अगली तारीख 12 फरवरी निर्धारित की।
जेपीएससी की बहस पूरी, सफल अभ्यर्थी आज रखेंगे पक्ष। हाई कोर्ट में मंगलवार को जस्टिस एस के द्विवेदी की अदालत में छठी जेपीएससी के अंतिम परिणाम को चुनौती देने वाली विभिन्न याचिकाओं पर सुनवाई हुई। मामले में जेपीएससी की ओर से बहस पूरी कर ली गई है। बुधवार को सफल अभ्यर्थियों की ओर से पक्ष रखा जाएगा। मामले में अब तक सभी प्रार्थियों और राज्य सरकार की ओर से बहस पूरी हो चुकी है। मंगलवार को सुनवाई के दौरान जेपीएससी की ओर से बताया गया कि छठी जेपीएससी परीक्षा राज्य सरकार द्वारा निर्धारित सभी मापदंडों के अनुरूप ली गई है। जमशेदपुर में बस दुर्घटनाग्रस्त, तीस घायल। बंगाल के हावड़ा ज़िले के बागनान से नेतरहाट जा रही मौसमी नामक टूरिस्ट बस आधी रात को बहरागोड़ा में दुर्घटना की शिकार हो गई। सोमवार आधी रात हुए भीषण हादसे में जहाँ चालक गिरधर सिंह की मौत हो गई, वहीं बस में सवार लगभग तीस सैलानी घायल हो गए। सभी घायलों को तत्काल बहरागोड़ा सीएचसी में भर्ती कराया गया, जहाँ से गंभीर रूप से घायल नौ सैलानियों को पश्चिम बंगाल के झाड़ग्राम रेफर कर दिया गया। सीएम को मिली धमकी पर डीजीपी की ललकार, धमकी देने वाले सामने आए। झारखंड के मुख्यमंत्री hemant Soren को ईमेल से मिली धमकी पर डीजीपी एमवी राव ने ललकारते हुए कहा कि हिम्मत है तो धमकी देने वाले सामने आए, उन्हें पता चल जाएगा। वैसे धमकी देने वालों को जल्द ही पकड़ लिया जाएगा। डीजीपी ने कहा कि बेकार की बातों पर मेरा ध्यान नहीं जाता, मैं काम पर ध्यान देता हूँ। डीजीपी मंगलवार को जमशेदपुर पहुँचे और पुलिस के आला अधिकारियों के साथ बैठक कर जरूरी निर्देश दिए। पीड़ित महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाने में जुटी सखी सहेली। झारखंड में ह्यूमन ट्रैफिकिंग, डायन प्रथा, बाल मजदूरी, बाल विवाह और घरेलू हिंसा के मुद्दे पर काम कर रही सखी सहेली पीड़ित महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाने में अहम भूमिका निभा रही है। बता दें, सखी सहेली पीड़ित लड़कियों और महिलाओं को सशक्त कर स्किल ट्रेनिंग से जोड़ रही है ताकि ये महिलाएँ भी अपने पैरों पर खुद खड़ी हो सके। देश को चने के रूप में प्रोटीन सप्लाई कर रहा झारखंड। दाल प्रोटीन के सबसे अच्छे स्रोतों में से एक है। पहले लोग दाल रोटी को गरीबों का भोजन मानते थे, लेकिन आज यही दाल गरीबों की पहुँच से दूर हो गया है। अब दाल रोटी भी मुश्किल से मिल पाता है। वैसे तो झारखंड मुख्य रूप से धान उत्पादक राज्य के रूप में जाना जाता है, लेकिन यहाँ दलहन की उत्पादकता राष्ट्रीय औसत से अधिक है। यही कारण है कि झारखंड को एक बार फिर दलहन उत्पादन में उल्लेखनीय प्रदर्शन के लिए कृषि कर्मण पुरस्कार के तहत एक करोड़ रुपए प्राप्त कर चुका है। धन्यवाद।